नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री Arvind kejriwal अपनी अलग ही तरह की राजनीति के लिए जाने जाते हैं। जातियों से ऊपर उठकर उन्होंने आम आदमी वाला एक अलग ही वोट बैंक तैयार किया है। लेकिन समय के साथ और बदलती जरूरतों के हिसाब से केजरीवाल की राजनीति में कई और सियासी रंग जुड़ चुके हैं। अब वे परिपक्व नेता की तरह रणनीति भी बना रहे हैं और अपने विरोधियों को घेरने का काम भी कर रहे हैं, जैसा कि उन्होंने अपने सीएम कुर्सी छोड़कर दिखाया भी है। इसी कड़ी में Arvind kejriwal की एक नई नीति निकलकर सामने आई है, जिसका नाम है फूट डालो राज करो। जी हाँ, सही सुना आपने। आइए आपको बताते हैं केजरीवाल की नई रणनीति के बारे में। असल में Arvind kejriwal ने बीजेपी पर हमला करने का नया तरीका खोज निकाला है। बड़ी बात तो यह है कि कांग्रेस इतने सालों में भी इन मुद्दों को नहीं भुना पाई, लेकिन आम आदमी पार्टी ने इसे पकड़ लिया है। लोकसभा चुनाव के दौरान ही इसके रुझान देखने को मिल गए थे, जब केजरीवाल लगातार बोला करते थे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से बीजेपी इस्तीफा ले लेगी, उनकी सीएम कुर्सी खतरे में है। वे तो दो कदम आगे बढ़कर यहां तक बोलते थे कि पीएम मोदी अक्टूबर में इस्तीफा दे देंगे, उनकी जगह अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाया जाएगा। इन बयानों के मायने बताएंगे, लेकिन पहले केजरीवाल के एक और बयान को समझना जरूरी हो जाता है। हरियाणा में जनता की अदालत को संबोधित करते हुए जिस तरह से केजरीवाल ने संघ और बीजेपी के बीच में दरार पैदा करने की कोशिश की है, वो किसी से छिपा नहीं। उन्होंने पूरा प्रयास किया है कि बीजेपी अब आरएसएस की एक नहीं सुनती है, बीजेपी अब आरएसएस के दिशा निर्देशों को नहीं मानती है। अब कहने को संघ बीजेपी के रिश्ते उसका आंतरिक मामला है, लेकिन राजनीति में ज्यादा समय तक कुछ भी आंतरिक नहीं रहता है और सियासत कब उबाल मारने लग जाए ये कहा नहीं जा सकता है। अब यहाँ भी आप संयोजक ने पूरी कोशिश की है कि बीजेपी और संघ एक दूसरे के खिलाफ हो जाए। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि Arvind kejriwal ने आग में घी डालने का काम किया है। जो रिश्ते पहले से ही तनावपूर्ण चल रहे हैं, उनमें सवालों की बौछार के जरिए और ज्यादा असहज करने का काम किया है। यहाँ भी बीजेपी के लिए ज्यादा बड़ी चुनौती इसलिए बन जाती है क्योंकि वो संघ के साथ अपने रिश्तों पर कभी भी खुलकर नहीं बोलती। वो ये नहीं दिखाना चाहती है कि संघ के इशारों पर ही उनकी सरकार चल रही है। ऐसे में जब केजरीवाल इस तरह से सवाल दाग देते हैं तो जवाब न बीजेपी के पास होगा और न संघ के पास। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।